हेलो दोस्तों एक और वीडियो देवे स्वागत है जी तो डाज जी में थो डिनाल सारे बच्छा ना प्रोमिस किता सी कि जड़ा हिंदी वी चैप्टर वाइज शूरू करांगे एटीडी वाले हमास थे ते हुना आप लेके आ रहे हैं जी चैप्टर सेकिंड अपने को ले ए चैनल ते जाके सर्च कर लिए चैप्टर वन मेल जूगा इंदे वीडियो प्रोपर डिटेल दे नाल पाशा हुंदी किया पूरा डिसकस किता है ता अपमां अग्गे चलते हैं अपमां इस वीडियो देवेच की गल करनी है इस वीडियो देवेच आपा गल करांगे वर्न विचार बाले फिनोलजी बारे वर्न विचार बारे अपमां पूरा वड़ा टोपी गया है इंदे वेच आपने कोल आजानगे स्वर व्यंजन वर्न ठीका जी मात्रा मां एस सारियां चिज्जांपा होली ओली क्लियर आउट कर लांगे एस वीडियो देवेच आपने कोल कल वर्न विचार फेनोलजी नाल जेड़े नोट्स बना अर्य बना आले हो वैसे पीडियाफ जेड़ी प्रोपरे से टांग दी ओ थोनू ग्रोप देवेच मिल जूगी फरस्ट अपने कुल किया है वर्न उस मूल धवनी को कहते हैं जिसके खंडिया टुकडे नहीं किये जा सक दाइब पर जेडा हूंदा होड़ जादा टुक्डे नहीं हो सकते मतलब वणनू होड़ जादा अक्सपैंड नहीं कित्ता जा सकते जिसको और जादा खंडिया टुकडे नहीं किये जा सकते नेक्स्ट है इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं सिंपल वर्ट्स दे वेचे नोट कर लो वैस सबसे छोटी दवनी जिसके ओ टुकडे नहीं किये जा सकते वर्ण कहलाती है जिसके खंड या टुकडे नहीं हो सकते उस दवनी को क्या कहते हैं उसको कहते हैं वर्ण सबसे छोटी दवनी जिसके टुकडे नहीं किये जा सकते उसको क्या कहते हैं वर्ण इतना लेकि अंद्य जी एक्जामीनर है जड़ा कोस्तन चेंज कर सकता है पर जड़ा अपना अंसर की रहुगा सेम टू सेम एसे टांगनल जिनने भी कोस्तन थोड़े सामने बंदे ओए ओह मेशा ही पॉइंट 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 लेके आया करांगे और नेक्स जल दें अपना अपने थर्ड कोस्तनल भाशा की सबसे छोटी एकाई कौन सी है बाशा दी साव तो छोटी काई ठीक है जी नेक्स अपने को ले भाशा की सबसे छोटी एकाई दवनी को क्या कहते हैं की केंदिया जी वर्न देखो एक लाइन अपना डेफिनेशन पड़ी है ओंदे विच्छो तेन कोस्तन बानगे अपने को ले अंसरों ना दे सेम है पर कोस्तन की है अलग लग यह नोट जरूर कर ले तुसी मिसना करें होना पागो छोटी एक्जांपल कर दे हैं और दूसरे शब्दों में बाशा की सबसे छोटी काई दवनी है अच्छो क्लियर आउट हो गया जी आ देखो अपने को ले और इस धवनी को वर्न कहते हैं अच्छे भी आगया अपने को ले बाश जी वर्न भाशा की सबसे छोटी काई है इसके और खंड नहीं किये जा सकते उधारन द्वारा मूल धवनियों को यह सपस्ट किया जा सकता है केडियां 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 त्रवनियां जिमें कई बच्चानों कन्फ्यूजन होगी देखो अपने कुल की यह राम राम दे व गया नेक्स अपने कोषलियों को वर्ण कहते हैं अखंड नहीं किते जीना टुकड़े नहीं हो सकते एक हड़ियां अखंड दवनियां जय पोच्छवी ले अवित कुस्तन बान सकता कि राम कौन सी दवनियां अखंड चलो नेक्स चल दें टयांव कितनी मूल दवनियां कि लिए अपने को लिए गया शब्द में कितनी मूल दवनिया चार ए मोक्तास दे विच भी पुछे जा सकते या थियार कर दे रहे हो नाल अपने को ले अखंड मूल दवनियों को क्या कहते हैं वर्न देनाल ही चार तो पंज कोष्टन आपनाह चुक हैं देखो पड़ियाँ आपा सिरफ दोलाइन दी डेफिनेशन है दो लाइन दी डेफिनेशन विचो चार बाँ जे निकल सकते है तो सोचों वर्ण विचार दे पूरे टोफिक दे विचों कटो कट प्या तो सठ वन लाइनर बान सकते है ताहा करके किसे ने विए जेड़ी सीरीज है मिस नहीं करनी नेक्स अपने को ले हर वर्ण की अपनी डैश होती है लिपी ये वी नोट का ले हर वर्ण की अपनी डैश होती है लिपी नेक्स अपने को ले लिपी को और क्या कहा जाता है लिपी को और क्या कहा जाता है वर्ण संकेत लिपी ता मतलब की दस्या गया जी थे उन्हों होर की न का कहते हैं एक आपने कहला कहते है इसे हम एसे भी कह सकते है किसी बाशा के समस्त वर्णों के समोगों को उल‑ Sky तियार कर सकते हो पर तेक कि अपने घा घुटियत तो टोटल यह आपके तो होगी आप अग्गे आपने को लागे वर्ण के बेद वर्णों इत्या नाल पाढ़ लेओ कई बच्च नों के वर्णों के समुधाय को ही वर्ण माला कहते हैं ज़िखेंगें वर्नमाला देखो तेन कोस्तन इंदे विच्छों भी बांचुक्किया दोबारा फिर रिपीट कर दिना मैं वर्नों के समूग को क्या कहते हैं वर्नमाला ठीक है किसी बाशा के समस्त वर्नों के समूग को क्या कहते हैं वर्नमाला वर्नों के समुदाई को क्या कहते हैं वर्नमा माला में कितने वर्न है 52 और जे पोचले उचारन और प्रयोक के धार पर हिंदी वर्न माला के बेद कितने यह तो दुबाद आपने कुल किया हुगा दो केड़ी केड़ी है सवर्ते व्यांजन एसी अपना अगले देवेच गाल करांगे उन कि सवर्ते व्यांजन दी पूरी ड की ट्रोंपिक होना पने कोल कि एंद्य वर्न माला मैं कितने वर्ते चर्ण ओर परियोग के दार पर हिंदी वर्न माला में कितने बेद कि ओन से कौन अब समय लोगी टोपिक स्टार्ट हो चुक्किया इन्दे वेच अपा प्रोपर जड़ा डिटेल दे वेच गल करांगे कोई भी पॉइंट थोड़ा मिसनी होगा थोनों कोई भी कनफ्यूजन नहीं रहोगी बास से दुवाद किया वात वात बद बच्चे शेर कर दो कि पार्ट सेकंड शेप्टर शुरू हो चुक्किया इन्दीदा जल्दी तो जल्दी जड़ा नेक्स्ट पार्ट भी लेके आवांगे त्यारी क्यारी कर रहे हों दी भी नाल नाल इंदे ते रिस्पोंस जरूर वदिया देओ फीडबैक देओ कि कि मैं लग गया मिल दें आप अगली वीडियो वेच